हेलो बडिवन नुमेरिकल है करेंट एलेक्टिसिटी से फर्स्ट नुमेरिकल है कि इन अ कंडुक्टर 6.25 10 रेस टू पाउर 16 एलेक्टरॉन नमबर ओफ एलेक्टरॉन गिवेन है आपको नमबर ओफ एलेक्टरॉन गिवेन है आपको 6.25 10 raised to power 16 electron इतना given है आपको flow from its इंड एक कोई conductor है और conductor का इंड A से इंड B तक इतना number of electron flow हो रहा है कितने समय में T is equal to 2 second में तो कहरा है find the current इतना electron flow होगा तो कितना current बनाएगा यह आपको flow करना है वो आपको बताना है और E की जो value given है वो 10 raised to power minus 19 कुला यह given है तो Q is equal to कितना होता है NE और is equal to IT होता है यही फार्मूला आप यूज कर लो Q is equal to NE भी होता है और IT भी होता है तो N की जगह पर आप 6.25 into 10 raised to power 16 लिखेंगे E की जगह पर 1.6 into 10 raised to power minus 19 और I तो आपको calculate करना है और T कितना है 2 सेकेंड में तो I is equal to I is equal to 6.25 into 1.6 into 10 raised to power minus 19 और plus 16 और Y2 2 से इसको divide करोगे 0.8 हो जाएगा I is equal to कितना हो जाएगा आट पर से चल आपको जाएगा और जो पच्चास ये कितना हो जाएगा इतना हो जाएगा 2 पॉइंट पर डेशियमर लग जाएगा और 2 पर नहीं लगेगा 3 पर लगेगा 3 पर लग जाएगा और 10 raised to power minus 3 हो जाएगा I is equal to 5 into 10 raised to power minus 3 एंपियर और I is equal to 5 10 raised to power minus 3 मिली में छुप जाता है तो हम ये लगे रहेगे कि मिली एंपियर हो जाएगा जाएगा